बिहार लोकेशन का मैंने साइड में स्क्रीनशॉट लगाया है। यहाँ पे देख सकते हैं पटना सिटी में 20 कैंडिडेट्स का रिक्रूटमेंट होने वाला है। पटना कंकड़बाग में 20 कैंडिडेट का रिक्रूटमेंट है। दानापुर में 20 कैंडिडेट का रिक्रूटमेंट है। उसके बाद में यहाँ पे नवादा में 5 कैंडिडेट चाहिए, गया में 8 कैंडिडेट चाहिए और मोतीहारी में 10 कैंडिडेट चाहिए, मधुबनी में 6 कैंडिडेट चाहिए, लखीसराय में 5 कैंडिडेट चाहिए, बेतिया में 10 कैंडिडेट चाहिए और बेगूसराय में 5 कैंडिडेट चाहिए, नालंदा में यहाँ पे 10 चाहिए, पूर्णिया में 20 चाहिए, औरंगाबाद में 10 चाहिए, मुजफ्फरपुर में 10 चाहिए और सहरसा में 10 कैंडिडेट चाहिए। और ये बिहार में जॉब है, बिल्कुल फ्री में नौकरी है, कोई चार्जेस कोई भी फीस नहीं लगेगा। ज्वाइनिंग करना बिल्कुल आसान है। कैसे ज्वाइनिंग होगा, क्या एज का लिमिटेशन है, क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए, और कौन कहता है बिहार में काम नहीं है। देखो एक्सक्यूज अगर करना है ना तो एक्सक्यूज किसी भी प्रकार से कर सकते हो, घर पे बैठने से नौकरी नहीं मिलता। और यहाँ पे जो हमने डिस्ट्रिक्ट्स आपके साथ में मेंशन किए हैं स्क्रीन पे, यहाँ पे मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि सबके सब लोकल कैंडिडेट चाहिए। मतलब अगर पटना कंकड़बाग में भर्ती है तो पटना कंकड़बाग का लोकल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकता है, अगर मुजफ्फरपुर में भर्ती है तो मुजफ्फरपुर का लोकल कैंडिडेट ही अप्लाई कर सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कंपनी का बाउंडिंग है और कंपनी के बाउंडिंग है तो मुझे भी उस चीज़ों को फॉलो करना होगा। ऐसा नहीं है कि बस कंपनी ने बाउंडेशन बना दिया है और पटना कंकड़बाग में भर्ती है, हम मुजफ्फरपुर का कैंडिडेट पटना में डाल ले, समस्तीपुर का कैंडिडेट पटना में डाल ले, तो जैसे ही वो आधार कार्ड में डिस्ट्रिक्ट देखेगा कि हाँ इस डिस्ट्रिक्ट का कैंडिडेट है, नहीं होगा, सीधा वो जो एचआर टीम की तरफ से अपडेट कर दिया जाएगा। तो मेरे को यूट्यूब के माध्यम से इंफॉर्मेशन तो देना है, लेकिन रियल इंफॉर्मेशन आपके साथ में पहुंचाने की कोशिश करता हूं। जितने भी भाई लोग को बिहार में नौकरी चाहिए तो उनको मैं बिहार में नौकरी दिलवाने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। वेल, आप लोग को डिस्क्रिप्शन में हमने डॉली मैडम का कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशन दिया है और ये चीज़ मैंने डॉली मैडम से पहले कंफर्मेशन किया। जब उन्होंने मेरे पास में जेडी अपडेट किया तो मैंने उनको कॉल किया और कहा कि कैंडिडेट का कॉल सबका उठना चाहिए। लेकिन एक बात सुन लीजिए, जब 10 बजे सुबह में ऑफिस ओपन होता है मैडम का, तो यहाँ पे प्रॉपरली देखा ये गया कि 1 घंटा मीटिंग होता है। तो कॉल करने का जो समय है सुबह 10 बजे से लेकर के यहाँ पे शाम के 6 बजे तक कॉल कर सकते हो। कॉल का रिस्पॉन्स अगर नहीं मिलता है तो समझ जाना मीटिंग में है मैडम, तो उस समय व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। तो उस समय व्हाट्सएप पर भी मैसेज कर सकते हो, बिल्कुल 100% आप लोग को रिप्लाई मिलेगा और कोई भी प्रॉब्लम्स वगैरह क्रिएट नहीं होगा। तो यहाँ पे दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम्स या फिर कोई भी दिक्कत का सामना आप लोग को नहीं करना होगा।
ओके, तो ऑल राइट, यहाँ पे जो भी चीज़ है मेंशंस कर देते हैं, अच्छे से इंफॉर्मेशन समझिए। उसके बाद में आप लोग कंपनी कैसे ज्वाइन कीजिएगा, कैसे आपको बिहार लोकेशन में फ्री में नौकरी मिलेगा, वो सारा कुछ हम आपके साथ में अपडेट करेंगे। और इतना तो ज़रूर कह सकते हैं जितने भी भाई लोग हमें बिहार से देखते हैं, आपके एक लाइक का हम भी प्रतीक्षा कर रहे हैं। लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पे नए हो तो डेफिनेटली से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पे ऑल इंडिया जॉब्स का इंफॉर्मेशन शेयर किया जाता है। तो यहाँ पे देखिए फ्लिपकार्ट लार्ज के लिए हायरिंग है, location Instacart service private limited है, only for local candidate apply. तो यहाँ पे जो लोकल कैंडिडेट है, यहाँ पे जो भी लोकेशंस पर्टिकुलर हमने आपके साथ में मेंशंस किया है अराउंड टू मी, उसका जो है 15 से 20 किलोमीटर अंडर का कैंडिडेट चाहिए, मतलब लोकल कैंडिडेट चाहिए तो 15 से 20 किलोमीटर होना चाहिए अंदर का। जैसे पटना कंकड़बाग में भर्ती निकला तो उसमें क्या है कि अंडर 20 किलोमीटर का कैंडिडेट चाहिए, तो ये चीज़ों का सोचना पड़ेगा, है कि नहीं। तो यहाँ पे मैंने लोकेशंस तो ऑलरेडी मेंशंस किया है, अगर रिपीट करना होगा तो फिर से मैं कर देता हूँ। पटना सिटी में 20 कैंडिडेट चाहिए, पटना कंकड़बाग में 20 है, दानापुर में 20 है, नवादा में 5 है, गया में 8 है, मोतिहारी में 10 है, मधुबनी में 6 है, लखीसराय में 5 है, बेतिया में 10 है, बेगूसराय में 5 है, नालंदा में 5 है, पूर्णिया में 20 है, औरंगाबाद में 10 है, मुजफ्फरपुर में 10 है और सहरसा में 10 है। ओके ऑलराइट, यहाँ पे मेंशन है only for local candidate apply, जो एड्रेस दिया गया है उससे 10 से 15 किलोमीटर के अंदर का कैंडिडेट चाहिए। अब देखो यहाँ पे जो जॉब का प्रोफाइल होगा Instacart service private limited company की तरफ से, ये जॉब का प्रोफाइल है वैन डिलीवरी एग्जीक्यूटिव का। अब यहाँ पे समझने वाला कॉन्सेप्ट ये है कि ना तो आपको बाइक का नीड है, ना ही ड्राइविंग लाइसेंस का नीड है, ना ही आपको किसी भी प्रकार के व्हीकल का नीड है। सिर्फ और सिर्फ कंपनी के गाड़ी में बैठ के जाना है, पार्सल की डिलीवरी करनी है और वापस भी उसी गाड़ी में बैठ के आना है। ड्राइवर भी कंपनी का, फ्यूल भी कंपनी का, व्हीकल भी कंपनी का। तो यहाँ पे प्रॉब्लम वाली बात 1% भी नहीं है। जो भी है कंपनी का सारा कुछ रहेगा, कंपनी का सारा मैनेजमेंट रहेगा, इसको लेकर के दिक्कतों का सामना आपको बिल्कुल भी नहीं होने वाले हैं। ओके ऑल राइट, ये कंफ्यूजन्स तो आपका बिल्कुल से दूर हो गया है। तो यहाँ पे बता दूं जो भी है इसमें पर पार्सल्स मिलता है 30 रुपीज़ पर पार्सल। अगर आपने मान लिया 25 पार्सल अगर रोज़ डिलीवर करते हो तो यहाँ पे 750 रुपये का इनकम होता है। और 25 पार्सल मिनिमम एक वैन में आते ही आते, लेकिन इसमें ड्यूटी कोई फिक्स नहीं है। अगर कोई कहेगा कि इसमें 8 घंटे काम होता है तो जी नहीं, हो सकता है आप 7 घंटे में भी पार्सल डिलीवर कर सकते हो, हो सकता है आपको 10 भी बज जाए रात के, मतलब यहाँ पे हो सकता है 12 घंटे लगे, हो सकता है 14 घंटे लगे। इसलिए लोकल कैंडिडेट को हायरिंग किया जाता है क्योंकि उसको रूट का पता होता है, रूट का जानकारी होता है, रूट का नॉलेज होता है। जब रूट का नॉलेज होता है तो वहाँ पे उसको बहुत मेजर बेनिफिट्स होता है। वो लोकल, जैसे मान लिया गूगल मैप में दिखा रहा है कि 20 किलोमीटर है यहाँ जाने में और उसको रास्ता पता है, वो 5 5 किलोमीटर में शॉर्टकट मार दिया, तो 5 किलोमीटर में शॉर्टकट मार दिया तो वो क्या करेगा, 5 से 6 घंटा में डिलीवर करके और कंपनी के बाहर गाड़ी लगा देगा, बात खत्म। क्योंकि वो पर पार्सल बेस पे है। पार्सल बेसिस पे फायदा ये होता है कि आप 6 घंटा में अगर डिलीवर करते हो तो डिलीवर करके घर चले जाओ। अगर 25 पार्सल अगर 7 घंटा 8 घंटा में डिलीवर कर दिए तो डिलीवर करके घर चले जाओ। अगर वो 10 घंटे लगाते हो, 12 घंटे लगाते हो या फिर 14 घंटे लग जाता है तो वो आपकी गलती है, या फिर आपके हिसाब से देख लो। क्योंकि यहाँ पे कंपनी का साफ साफ फंडा है कि अगर आप लोग डिलीवर लेट करते हो तो वो आपका मतलब मर्जी है, क्योंकि हमने तो पर पार्सल बेसिस आपको दे दिया है ना, तो मैं सैलरी फिक्स किया हूँ ना ही कुछ, जितना डिलीवरी करोगे उतना पेमेंट आपका बनेगा। और कंपनी का जो है सो फ्यूल वगैरह तो चलता है। ओनली फॉर मेल कैंडिडेट की हायरिंग है, इसमें फीमेल्स नहीं चाहिए, तो ओनली फॉर लड़के का हायरिंग है। अब कंपनी के गाड़ी में क्या क्या लोड होता है, एसी रहता है, फ्रिज रहता है, वॉशिंग मशीन रहता है, कूलर रहता है, ग्राइंडर रहता है, जिम सेट रहते हैं, बहुत सारे जिम रॉड रहते हैं, तो ये सब चीज़ें रहती है। तो कस्टमर के घर डिलीवर करने में कोई शर्म की बात नहीं है। काम करने वाले हज़ारों लोग काम कर रहे हैं कंपनी में, कंपनी डूब तो नहीं गया ना, बंद हो गया नहीं। शर्म करने वाले घर पे बैठे हुए और उनको रोजी रोटी भी मुश्किल हो रहा है। तो यहाँ पे काम करने वाले काम करेंगे, कर्म करेंगे, पैसे कमाएंगे। शर्म करने वाले शर्म करते रहेंगे और उनको कुछ भी अपॉर्चुनिटीज़ हासिल नहीं होने वाले। तो यहाँ पे देखिए बाइक लाइसेंस नहीं चाहिए, qualification minimum 10th pass out required है, एज 18 से 39 साल है, अच्छा सैलरी पैकेज है। जो भी लोग इंटरेस्टेड है सीवी भेजिए। और हाँ, डॉली मैडम को कांटेक्ट कर सकते हैं, कांटेक्ट नंबर हमने डिस्क्रिप्शन में। बहुत सारे लोग हमें ये कहते हैं ना कि आपका वीडियो का लेंथ आप वॉच टाइम बढ़ाने के लिए करते हो, ये वो, ये मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, आप देखना छोड़ दो। क्योंकि जिसको अगर ऐसा लगता है देखना छोड़ दो, जिसको जॉब चाहिए ना, जिसको 100% जॉब की नीड होगी वो हमें देखना कभी नहीं छोड़ेंगे। क्यों? क्योंकि उसको जॉब की नीड है, वो टाइम पास करने नहीं आता हमारे चैनल पे। तो यहाँ पे प्रॉपरली अगर रियल जॉब चाहिए और ऑथेंटिक जॉब चाहिए तो आप हमारे साथ में जुड़े रहो। हमारे पास में पर्टिकुलर बहुत सारे रिक्रूटर है जो हमेशा अपडेट करते हैं, लेकिन हमारे पास में उतना टाइम नहीं रहता कि हम रोज़ वैकेंसी अपडेट करें। अगर रोज़ करेंगे ना तो 50 से 60 हमें वीडियोस मेक करने पड़ेंगे, लेकिन ये पॉसिबल शायद से नहीं है, जो हमसे ना हो पाएगा भाई। तो जो होता है वो मैं डेफिनेटली से करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि आपको भी वो अपॉर्चुनिटीज़ दूँ। तो वेल, आप लोग डॉली मैडम से कांटेक्ट कीजिए, बेहतर रिस्पॉन्स आपको मिल पाएगा। Thank you so much.